खाना, सोना, संभोग और बचाव एक आवश्यक विषय वाणी पीडिया से भोजन करना, सोना, बचाव करना और संभोग करना भौतिक शारीरिक मांगों के चार सिद्धांत हैं जो जानवरों और मानव समाज दोनों के लिए सामान्य हैं। मानव समाज को जानवरों से अलग करने के लिए सामाजिक स्थितियों और जीवन के क्रम के संदर्भ में धार्मिक गतिविधियों का प्रदर्शन होता है। वे सभी वैदिक साहित्य में स्पष्ट रूप से उल्लिखित हैं और ब्रह्मा द्वारा तब प्रकट हुए थे जब चार वेद उनके चार मुखों से उत्पन्न हुए थे। खाने, सोने, डरने और इंद्रिय तृप्ति की पार्श्विक सभ्यता ने आधुनिक मनुष्य को ये भूला दिया है कि उसकी आत्मा कितनी शक्तिशाली है। आत्मा एक आध्यात्मिक चिंगारी है जो सूर्य, चंद्रमा या बिजली से भी कई गुना अधिक प्रकाशमान, तेजस्वी और शक्तिशाली है। मानव जीवन तब खराब हो जाता है जब मनुष्य अपना समय केवल खाने, सोने, बचाव और संभोग करने में व्यतीत करता है, न कि अपनी आत्मा के साथ अपनी वास्तविक पहचान को समझने में। srila prabhupada की पुस्तकें, व्याख्यान, वार्तालाप और पत्र इस आवश्यक विषय की व्यापक प्रस्तुति प्रदान करते हैं, जैसा कि वाणी कोट सीटिंग, स्लीपिंग, मेटिंग और डिफेंडिंग श्रेणी में देखा जाता है। उनकी पुस्तकों का एक परिचय निम्नलिखित बारह उद्धरणों में दिया गया है। srila prabhupada की पुस्तकों से उद्धरण कोई व्यक्ति भगवान के प्रति वफादार हो सकता है, भगवान के प्रति समर्पित हो सकता है और भगवान से जुड़ सकता है और इस प्रकार वे यह बहुत जल्दी पूर्ण कृष्ण चेतना प्राप्त कर सकता है। कृष्ण चेतना की साधना में सफलता का रहस्य सही व्यक्ति से सुनना है। एक कृष्ण भावना भावित व्यक्ति कभी भी शारीरिक आवश्यकताओं अर्थात खाना, सोना, संभोग और रक्षा से परेशान नहीं होता है। श्रीमद् भागवत 29 अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस चालीस। जब तक भौतिक शरीर मौजूद है, व्यक्ति को शरीर की मांगें पूरी करनी होती हैं, जैसे खाना, सोना, बचाव और संभोग। लेकिन एक व्यक्ति जो शुद्ध भक्ति योग में है या कृष्ण चेतना में है, शरीर की मांगों को पूरा करते समय इंद्रियों को जागृत नहीं करता है, बल्कि वह जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को स्वीकार करता है, एक बुरे सौदे का सर्वोत्तम उपयोग करता है और कृष्ण चेतना में पारलौकिक खुशी का आनंद लेता है। bhagavad gita तेईस जून तेईस। हर राज्य और हर समाज खाने, सोने, संभोग और बचाव की गुणवत्ता में सुधार करने की कोशिश में व्यस्त है। जीवन का ये मानव रूप इन चार पशु सिद्धांतों से कहीं अधिक के लिए हैं। खाना, सोना, संभोग करना और बचाव करना जानवरों के साम्राज्य में पाई जाने वाली समस्याएं हैं और जानवरों ने इन समस्याओं को बिना किसी कठिनाई के हल कर लिया है। मानव समाज को इन समस्याओं को हल करने में इतना व्यस्त क्यों होना चाहिए? कठिनाई यह है कि लोग इस सरल दर्शन को समझने के लिए शिक्षित नहीं हैं।
चैतन्य चरितामृत मध्य लीला नौ दशमलव एक पाँच नौ। यद्यपि मनुष्य का जीवन अधिकतम सौ वर्ष का होता है, परंतु सोने से मनुष्य पचास वर्ष खो देता है। भोजन, सोना, यौन जीवन और भय ये चार शारीरिक आवश्यकताएं हैं, लेकिन जीवन की पूरी अवधि का उपयोग करने के लिए आध्यात्मिक चेतना में आगे बढ़ने के इच्छुक व्यक्ति को इन गतिविधियों को कम करना होगा। इससे उसे अपने जीवन काल का पूरा उपयोग करने का अवसर मिलेगा। श्रीमद् भागवत सात दशमलव छः छः। खाने, सोने, बचाव और संभोग के मामले में फिजूल खर्ची जो शरीर की मांग है, योग के अभ्यास में प्रगति को रोक सकती है। जहां तक खाने का सवाल है, इसे तभी नियंत्रित किया जा सकता है जब व्यक्ति को प्रसादम, पवित्र भोजन लेने और स्वीकार करने का अभ्यास किया जाए। bhagavad gita नौ दशमलव दो छः के अनुसार भगवान कृष्ण को सब्जियां, फूल, फल, अनाज, दूध आदि अर्पित किए जाते हैं। इस तरह कृष्ण चेतना में एक व्यक्ति स्वचालित रूप से मानव उपभोग के लिए नहीं बने भोजन को स्वीकार न करने के लिए प्रशिक्षित हो जाता है या अच्छाई की श्रेणी में नहीं। bhagavad gita छह दशमलव एक सात। जब कोई पत्नी को स्वीकार करता है तो यह समझा जाना चाहिए कि उसे मुक्ति की ओर प्रगतिशील यात्रा में मदद मिल रही है। जीवन की शुरुआत में एक व्यक्ति को ब्रह्मचारी के रूप में प्रशिक्षित किया जाता है और फिर उसे एक उपयुक्त लड़की से शादी करने और गृहस्थ बनने की अनुमति दी जाती है। यदि कोई गृहस्थ जीवन में पूरी तरह से प्रशिक्षित है तो उसे मानव जीवन के लिए खाने, सोने, संभोग और बचाव की सभी सुविधाएं मिल जाती हैं। यदि इसे नियामक सिद्धांतों के अनुसार क्रियान्वित किया जाए तो सब कुछ मौजूद है। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो पाँच सैंतीस। मानव जीवन से निचले स्तर के जीवन के विभिन्न रूपों में बुद्धि जीवन की प्राथमिक आवश्यकताओं अर्थात खाना, सोना, संभोग और बचाव की सीमा से आगे नहीं जाती है। कुत्ते, बिल्लियां और बाघ हमेशा खाने के लिए कुछ खोजने या सोने के लिए जगह खोजने, बचाव करने और सफलतापूर्वक संभोग करने की कोशिश में व्यस्त रहते हैं। हालांकि जीवन के मानव रूप में किसी को इतना बुद्धिमान होना चाहिए कि वे यह पूछ सके कि वे यह क्या है, वह दुनिया में क्यों आया है, उसका कर्तव्य क्या है, सर्वोच्च नियंत्रक कौन है, जड़ पदार्थ और जीवित इकाई के बीच क्या अंतर है, वगैरह। श्रीमद् भागवत चार दशमलव दो पाँच छब्बीस। खाने, सोने, संभोग करने और डरने की शारीरिक आवश्यकताओं के मामले में ज्ञान, ज्ञान की उन्नति की विभिन्न शाखाओं में परिवर्तित हो जाता है। यह सब अस्थायी है। एक जीवित प्राणी भौतिक शरीर नहीं है, बल्कि सर्वोच्च सत्ता का एक शाश्वत हिस्सा है और इसलिए उसके आत्मज्ञान का पुनरुद्धार आवश्यक है। इस ज्ञान के बिना मानव जीवन अस्त व्यस्त है।
श्रीमद्भागवत तीन दशमलव चार पच्चीस। भौतिक जीवन का अर्थ है खाने, सोने, संभोग करने और रक्षा करने में पूरी तरह लीन रहना। इनमें से नींद को बहुत गंभीरता से लिया जाता है। सोते समय व्यक्ति पूरी तरह से भूल जाता है कि जीवन का उद्देश्य क्या है और क्या करना है। आध्यात्मिक अनुभूति के लिए व्यक्ति को यथासंभव नींद से बचने का प्रयास करना चाहिए। वृंदावन के गोस्वामी व्यवहारिक रूप से बिल्कुल नहीं सोते थे। बेशक वे कुछ सोए क्योंकि शरीर को नींद की आवश्यकता होती है, लेकिन वे केवल लगभग दो घंटे ही सोए और कभी-कभी तो उससे भी नहीं। वे सदैव आध्यात्मिक साधना में लगे रहते थे। निद्राहार विहार का विजितों। श्रीमद्भागवत पाँच दशमलव एक चार बीस। चार प्रमुख शारीरिक मांगें खाना, सोना, संभोग करना और रक्षा करना किसी भी परिस्थिति में पूरी की जा सकती हैं, चाहे कोई अपवित्र स्थिति में पैदा हुआ हो या पवित्र स्थिति में। हालांकि समस्या ये है कि जन्म, मृत्यु, बूढ़ापा और बीमारी के चार सिद्धांतों से कैसे मुक्त हुआ जाए। यही असली समस्या है। ये नहीं है कि मैं क्या खाऊंगा। पशु पक्षियों को ऐसी कोई समस्या नहीं है। सुबह होते ही वे तुरंत चिल्लाने लगते हैं, जी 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 जी। वे जानते हैं कि उन्हें अपना भोजन मिलेगा। कोई भी नहीं मर रहा है और अधिक जनसंख्या जैसी कोई चीज नहीं है क्योंकि सभी को ईश्वर की व्यवस्था द्वारा प्रदान किया गया है। अन्य ग्रहों की आसान यात्रा दो। जब भगवान संतुष्ट होते हैं तो जीवन की सभी आवश्यकताएं स्वतः ही पूरी हो जाती हैं। वेदों में ये भी कहा गया है, एको बहुनामयो विदधाति कामान, कठोपनिषद दो दशमलव दो तेरह। वेदों से हम समझते हैं कि वे यह सभी की आवश्यकताओं की आपूर्ति कर रहा है और हम वास्तव में देख सकते हैं कि निचले जानवरों, पक्षियों और मधुमक्खियों के पास कोई व्यवसाय या पेशा नहीं है, फिर भी वे भोजन के अभाव में नहीं मर रहे हैं। वे सभी प्रकृति के तरीके से रह रहे हैं और उन सभी को जीवन की आवश्यकताएं प्रदान की जाती हैं, अर्थात भोजन, सोना, संभोग और बचाव। श्रीमद्भागवत चार दशमलव एक चार बीस। जब कोई कृष्ण चेतना में भक्ति सेवा में संलग्न होता है तभी उसे खाना, सोना, बचाव और संभोग करना पड़ता है क्योंकि ये शरीर की आवश्यकताएं हैं। लेकिन वो ऐसी गतिविधियों को व्यवस्थित तरीके से करता है। उसे कृष्ण प्रसाद खाना होगा, उसे विनियमित सिद्धांतों के अनुसार सोना होगा। सिद्धांत ये है कि नींद की अवधि कम करें और खाना कम करें, केवल वही लें जो शरीर को फिट रखने के लिए आवश्यक हो। संक्षेप में, लक्ष्य आध्यात्मिक उन्नति है, इंद्रिय तृप्ति नहीं। वैसे ही सेक्स लाइफ को भी कम करना होगा। यौन जीवन केवल कृष्ण भावना भावित बच्चे पैदा करने के लिए है, अन्यथा यौन जीवन की कोई आवश्यकता नहीं है। श्रीमद्भागवत तीन दशमलव तीन तीन छब्बीस।